हाई हलो नमस्कार दोस्तों मैं रविन्दुर्ट मार्यादा स्विल इंजी ने यूटूब चैनल में सभी मित्रों का सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत एबं अभिनादिन करता है आज आपको एक बहुती महत्पूर टॉपिक स्विल से रेलेटिब आपको बताने जा रहा है Density of Material inputs कों से मेटरिल के कितनी देंसिटि है आज आपके लिए बताने जा रहा है चलिए आप कुछ भी देर ना करते हुए सीध़े टॉपिक पेचलते हैं यह वीडियो पसंद आई तो रविंद कुमारे आदफ से उले इंजिनर यूट चेनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और कमेंट जरूर करिए और हमको बताईए कि हमारे वीडियो कैसा लगा चलिए बहुत ही महत्पूर टॉपिक है सब के लिए ही जानना पहुत जरूरी है कि कौनसे मेट्रियल की क्योंतवी डेंजिटी होती है चलेए आपको सिधे लेके चलता है देखिए Density of Material देखिए Material और Density Cement है Cement का density 1430 kg पर मीटर क्यों होता है Sand Sand वो है जिसे यमना Sand भी बोल सकता है गंगा Sand नहीं यमना Sand बोलने का है जिसे हमें गाउं वासा में बदरपुर कह जाता है या लाल बाला Sand जो कहा जाता है वो सेंड की बात कर रहा है मैं तो वो सेंड का डेंसिटी 500 kg पर मीटर क्यों होता है एग्रिकेट एग्रिकेट रोडी आनि एग्रिकेट बतला रोडी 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 वाम 8 mm 10 mm 6 mm 12 mm कुछ भी हो सकता है है aggregate roday 1600 kg per meter क्यों होता है steel steel का density steel का density 785 kg per meter कüzik होता है water पानी पानी का density 1000 kg per meter क्यों होता है हनी हम जानते हैं क्या जानते हैं मेरे दोस्ट य pickled पढ़ाई होगा नहीं पढ़ा तो चलें सीख लिजे के 1000 kg इकल तू 10 किलोनीटन एक हजार केजी इस इकल तो दस किलो न्यूटन तो एक हजार केजी पर मीटर क्यू वराबद दस किलो न्यूटन पर मीटर क्यू सोयल सोयल का डेंसिटी सोल से अठारे सो केजी पर मीटर क्यू ले सकते है सोयल कोई सा भी हो सकता है बल्वी हो सकता है और कोई भी किले हो सकता है तो तो 1200 kg पर मीटर क्यू लेंगे RCC RCC का मतल समझा रहे ना रेंफॉर्समेंट, सीमेंट, कॉंक्रिट तो इसका यही मत्वल है इसका 2500 kg पर मीटर क्यू या किलो नीटर में चेंज करेंगे सब्सक्राइब, यहां सब्सक्राइब, आप किलो नीटर पर मीटर की, इसको भी आप किलो नीटर में चेंज कर सकते हैं, कोई दिखकर नहीं है, यह करना चाहें, तो ब्रिक मेसेंडरी ब्रिक मेसेंडरी अठारे सो केजी पर मीटर क्यों जो ब्रिक मेसेंडरी होता है वो अठारे सो केजी पर मीटर क्यों होता है बूड टिंबर लकड़ी बूड कुछ भी बोल सकता है 800 से 1600 केजी पर मीटर क्यों होता है यद वीडियो पसंद आया है तो रविंद कुमार यादव सिविल इंजिनिर यूट्व चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए सेर करिए और कमेंट करिए और पताईए आपको वीडियो कैसा लगा धन्यवाद